इस साल जनवरी में दिपिका पादुकून के फिल्म छपाक रिलीस हुई थी आप सभी को याद होगा कि छपाक रिलीस के वक्त जेएनियू में काफी विवाद चल रहे थे और अपनी रिलीस के ठीक पहले दिपिका पादुकून जेएनियू यूनिवरसिरी पहुची थी नहां चातरों से मलाकात की थी जिसके बाद एक्टरिस का विरूद भी किया गया था JNU के बाद दीपिका के फिल्म को काफी नुकसान भी उठाना पड़ा था दीपिका के JNU जाने का मुद्दा एक बार फिर से गर्माता नजरा रहा है सोशल मीडिया पर इस वक्त दीपिका ट्रेंड कर रही है उन पर आरोप लगाया जा रहा है कि JNU जाने के लिए उन्होंने पांच करोड रुपए लिये थे एक पूर्वर और जेंड एनके सूध ने दीपिका पर आरोप लगाया है कि वो पाकिस्तानी ब्रिटिश बिजनिसमैन अनिल मस्रत के कहने पर JNU प्रोटेस्ट में गई थी जिसके लिए उन्हें पांच करोड रुपए दिये गए थे सोशल मीडिया पर इस वक्त दीपिका को काफी ट्रोल किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि JNU जाने के लिए उन्होंने पैसे लिये थे हलाकि अब तक इस बारे में दीपिका का कोई भी बयान सामने नहीं आया है जिस बात पर दीपिका JNU गई थी तब उन्होंने कहा था कि जगर्व होता है कि हम अपनी बात कहने से डरे नहीं चाहे हमारी सोच कुछ भी हो लेकिन मेरे ख्याल से हम देश और इसके भविश्य के बारे में सोच रहे हैं ये अच्छी बात है JNU में दीपिका ने चातरों के साथ होई मारपीट और हिंसा के घटना को निंदनी बताया था और चातरों से मिलकर उने संत बना भी दी थी इसके साथ इस घटना को लेकर कई बॉलिवुड सेलिब्रिटीज के रियक्शन सामने आये थे जिन में अनुराक कश्यप दिया मिर्जाकृती सेनन आलिया भट जैसे नाम शामिल है सभी ने चातरों के साथ होई हिंसा पर अपना विरूद दश कराया था लेकिन फिलहाल दीपिका के JNU जाने वाले मामले को फिर से भुनाया जा रहा है और इस वक्त दीपिका सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रही है सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस द बेल आइकन फोर अपडेट्स